मन की शक्ति सूरज की किरणों की तरफ होती है, जब एक ही जगा केंद्रित होती है, तो चमक उठती है, तुम्हें अंदर से बाहर की तरफ विक्सित होना है, कोई तुम्हें पढ़ा नहीं सकता, कोई तुम्हें आध्यात्मिक नहीं बना सकता, तुम्हारी आत्मा के अलावा कोई और गुरु नहीं है एक विचार लो उस विचार को अपना जीवन बना लो उसके बारे में सोचो उसके सपने देखो उस विचार को जीओ अपने मस्तिष्क, मानस्पेशियों, नसों और सरीर के हर हिस्से को उस विचार में डूप जाने दो और बाकी सभी विचार को किनारे रग दो यही सफल होने का एक मात्र तरीका है एक समय में एक काम करो और ऐसा करते समय अपनी पूरी आत्मा उस काम में लगा दो और बाकी सब कुछ भूल जाओ पहली बार में बड़ी योजनाओं को मत बनाओ लेकिन धीरे धीरे शुरू करो अपने पैर जमीन पर रग कर आगे और आगे की तरफ बढ़ते रहो जब तक आप अपने काम में व्यस्त हैं तब तक काम आसान होता है लेकिन आलशी होने पर कोई भी काम आसान नहीं लगता जिस समय जिस काम के लिए पृतिज्या करो ठीक उसी समय उसे करना ही चाहिए नहीं तो लोगों का विश्वास उठ जाता है उठो और जागो और तब तक रुखो नहीं जब तक कि तुम अपना लक्ष प्राप्त नहीं कर लेते निरंतर सीखते रहना ही जीवन है और रुख जाना ही मृत्यु है जीवन का रहस्य केवल भोग और आनंद नहीं है बल्कि अनुभव के माध्यम से सिक्षा प्राप्ती में है जब तक जीना तब तक सीखना है अनुभव ही जगत में सर्वस्रेष्ट सिक्षक है जिस सिक्षा से हम अपना जीवन निर्माण कर सकें मनुष्य बन सकें चरित्र गठन कर सकें और विचारों का सामन जसे कर सकें वही वास्तों में सिक्षा कहलाने योग्य है हम वो हैं जो हमें हमारी सोच ने बनाया है इसलिए इस बात का ध्यान रखे कि आप क्या सोचते हैं जो तुम सोचते हो वो बन जाओगे यदि तुम खुद को कमजोर सोचते हो तुम कमजोर हो जाओगे अगर खुद को ताकतवर सोचते हो तुम ताकतवर हो जाओगे बाहरी स्वभाव केवल अंदरूनी स्वभाव का बड़ा रूप है वो कायर है जो कहता है यह किस्मत है वो मजबूत है जो खड़ा होकर कहता है मैं अपना भागे खुद बनाऊंगा कभी मत कहो कि मैं नहीं कर सकता क्योंकि आप अनंत है सभी शक्तियां आपके भीतर है आप कुछ भी कर सकते हैं खड़े हो जाओ और हिम्मत करके अपनी सारी जिम्मेदारी खुद लेलो यह तै करो कि अपसे अपनी औस फलता के लिए किसी और को दोशी नहीं ठाराओगे न किसी और के भरोसे कोई काम करने की सोचोगे तभी तुम अपने भागे का निर्मान खुद कर पाओगे और तुमारा भविष्य उज्वल होगा जो कुछ भी आपको शारीरिक, बहुत धिक और आध्यात्मिक रूप से कमजोर बनाता है उसे अपने जीवन से तुरंत निकाल दो लगातार पवित्र विचार करते रहें बुरे संसकारों को दबाने के लिए एक मात्र समाधान यही है जीवन का रहस्य भोग से नहीं अनुभव के द्वारा शिक्षा प्राप्ति में है दिन में आप एक बार स्वयम से बात करें अन्यथा आप एक बेहतरीन इंसान से मिलने का मौका चूक जाएंगे जिस व्यक्ति के पास स्रेष्ट बिचार रहते हैं वो कभी भी अकेला नहीं होता हमारे देश को नायकों की जरूरत है नायक बनो तुम अपना करतव करते जाओ तुमारे अनुयाई खुद बढ़ जाएंगे संभो की सीमा जानने का केवल एक ही तरीका है असंभो से भी आगे निकल जाना आपके लिए कुछ भी असंभो नहीं है